नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका Gyan Ganga Ayurveda classes में। Myself doctor Anil Kumar Patel, MD Ayurveda, Rachana sharir, assistant professor. अब हम लोग स्रोतस शारीर के अंतर्गत स्रोतस के स्वरूप एवं उसके स्रोतस के पर्याय के बारे में बात करेंगे। तो आइए देखते हैं कि स्रोतस के स्वरूप को आचार्यों ने क्या बताया है। तो यहाँ देख रहे होंगे स्रोतस का स्वरूप। आचार्य चरक ने जो है कि चरक विमान अध्याय पाँचवें में अर्थात स्रोतो विमानी अध्याय के अंतर्गत उन्होंने स्रोतस के स्वरूप को बारे में बताया है। तो उन्होंने देखा है कि यहाँ देखेंगे कि जो स्रोतस के विभिन्न आकृतियाँ होती हैं, जो विभिन्न स्ट्रक्चर्स क्या हो सकते हैं, हर एक पॉसिबिलिटी को बताया है। तो बोला है कि स्वधातु समवर्णानी, अर्थात जो कह रहा है स्वधातु समवर्णानी वृत्त स्थूल अणु अणुनीच, साथ ही साथ दिया है स्रोतांसी दीर्घाड़े आकृतियाँ प्रतान सदृशानी च। तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि जो स्रोतस होते हैं वो स्वरूप की बात कर रहे हैं। तो स्वरूप का मतलब होता है कि यहाँ पर वृत्त, वृत्त का मतलब होता है गोल। स्रोतस क्या होते हैं? वृत्त अर्थात गोल होते हैं। स्थूल का मीनिंग क्या है? मोटे। और अणुनी का मतलब होता है सूक्ष्म। और साथ ही साथ देखेंगे कि यहाँ पर जो स्रोतस होते हैं कि ये दीर्घाड़याम, दीर्घ मतलब लंबे होते हैं, किसके समान? प्रतान सदृशानी। प्रतान मीन्स होता है लताएं, मीन्स लता के समान दीर्घ आकृति के होते हैं। तो स्रोतस क्या होते हैं कि वृत्त, गोल, मोटे, सूक्ष्म तथा लता के समान दीर्घ आकृति में होते हैं। और साथ ही साथ जो होते हैं, अब बात होती है कि स्वधातु समवर्णानी मीन्स स्वधातु समवर्णानी का मतलब क्या है। तो यहाँ पर ये मतलब है कि स्रोतस का जिस, जो स्रोतस जिस धातु का वहन करते हैं या जिस सब्सटेंसेस का वहन करेंगे उसी के वर्ण को वो धारण कर लेते हैं। स्रोतस का कोई अपना वर्ण नहीं होता है, लेकिन ये होता है कि पर्टिकुलर स्रोतस में जिसका वहन होता है उसी का वर्ण को ये भी अपना रूप धारण कर लेते हैं, उसी के वर्ण के होते हैं जिसका ये वहन करते हैं, ट्रांसपोर्ट करते हैं। तो इस तरह से कह रहे हैं कि स्रोतस गोल मोटे अणु अर्थात वृत्त स्थूल अणुनी, जिसको हम लोग गोल मोटे सूक्ष्म और साथ ही साथ लता के समान जो एक तरह से दीर्घ होते हैं उनको हम लोग स्रोतस बोलते हैं। और साथ ही साथ जो स्रोतस का स्वरूप वर्ण होता है वो स्वधातु मीन्स धातु, जिस धातु या जिस सब्सटेंस का ट्रांसपोर्ट करेंगे, वहन करेंगे, उन्हीं के वर्ण के होंगे। तो यहाँ पर ये बताने का मतलब कि आचार्य चरक ने जिस रेफरेंस में बताया है चरक विमान पाँच में, उनका कहने का मतलब है कि जो स्रोतस Acharya Charak described about structures of srotas. तो यहाँ भी बता रहे हैं कि इसके एनाटॉमिकल तरह से स्ट्रक्चर्स के बारे में बता रहे हैं। Describe about the structures of srotas, that is, इसी को एक्सप्लेन किया, that is gross means gross और माइक्रोस्कोपिक। तो यहाँ पर जो स्थूल का मतलब होता है ग्रॉस और माइक्रोस्कोपिक, दूसरा है कि सूक्ष्म का मतलब क्या दिया है, स्मॉल और माइक्रोस्कोपिक, एंड लार्जर दीर्घ आकृति प्रदान लार्जर सिलेंड्रिकल, तो लार्जर सिलेंड्रिकल एंड रेटिकुलेटेड स्ट्रक्चर्स होते हैं ये स्रोतस। तो यहाँ पर देखेंगे कि जो लार्जर सिलेंड्रिकल कहने का मतलब ये है कि सिलेंड्रिकल क्या होते हैं, जैसे कि ट्यूबुलर स्ट्रक्चर की बात कर रहा है, कोई भी ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है that is called cylindrical structure है। साथ ही साथ क्या है रेटिकुलेटेड, तो रेटिकुलेटेड किसको इंडिकेट कर रहा है, जहाँ पर जाल नुमा स्ट्रक्चर्स बनता है that is called capillary level की बात कर रहा है। तो यहाँ पर एक तरह से स्रोतस के स्वरूप के बारे में उन्होंने बात किया। आइए बात करते हैं कि स्रोतस के स्वरूप के बाद स्रोतस के विभिन्न पर्याय क्या-क्या हो सकते हैं। तो आचार्य चरक ने स्रोतस के पर्याय की बात की है, चरक विमान 5 में ही बात किया है। तो वहाँ पर सबसे पहला पॉइंट दिया है स्रोतांसी सिरा। स्रोतांसी अर्थात सिरा, स्रोतस क्या है, सिरा है। मीन्स स्रोतस के पर्याय क्या क्या है, पहला पॉइंट दिया है सिरा, तो सिरा को हम लोगों ने वेन से कोरिलेट कर सकते हैं। दूसरा है धमनी। तो स्रोतस के पर्याय में देखेंगे सिरा, धमनी, रसवाहिनी, रसायनी, नाड़ी, पंथा, मार्ग, आशय, निकेत, शरीर छिद्र, संवृत, असंवृत, धातु अवकाश। तो ये कहीं ना कहीं स्रोतस के पर्याय हैं। तो स्रोतस के पर्याय में पहला पॉइंट है सिरा। सिरा को हम लोगों ने वेन से कोरिलेट कर सकते हैं। धमनी को हम लोग आर्टरी से कोरिलेट कर सकते हैं। रसवाहिनी को हम लोग कैपिलरी से कोरिलेट कर सकते हैं, क्योंकि जो कैपिलरी लेवल पे, जैसे इंटेस्टाइन के लेवल पे जो पाचन होता है, वहाँ उस लेवल पे एब्जॉर्प्शन की प्रक्रिया शुरू होती है और एब्जॉर्प्शन होने के बाद ब्लड वेसल्स के थ्रू हार्ट की तरफ लाया जाता है। तो इसलिए रसवाहिनी को हम लोग कैपिलरी बोलते हैं। रसायनी को हम लोग लिम्फेटिक डक्ट बोलते हैं। नाड़ी, नाड़ी का मतलब होता है ट्यूबुलर स्ट्रक्चर्स की बात कर रहे हैं। पंथ का मतलब होता है मार्ग, पंथ का मतलब पथ की बात कर रहा है। मार्ग का मतलब होता है कोई जो ट्रैक्ट की बात कर रहा है। आशय का मतलब होता है रिपोर्टरीज, आशय का मीनिंग क्या है, रिपोर्टरीज है। और निकेत का मीनिंग है रिजॉर्ट। और शरीर छिद्र का मीनिंग बता रहा है ओपनिंग्स, जो एक्सटर्नल ओपनिंग है ये हम लोग के एक तरह से स्रोतस के ही पार्ट हैं। तो शरीर में जितने भी ओपनिंग्स हैं, एक्सटर्नल जो ओपनिंग्स है चाहे इंटरनल ओपनिंग है, ये सभी क्या है, ये ओपनिंग है, ये स्रोतस हैं। संवृत असंवृत का मतलब होता है कि ओपन एंड ब्लाइंड पैसेज। तो एक, एक ट्यूबुलर स्ट्रक्चर जिसके कुछ पार्ट ओपन होते हैं, कुछ पार्ट ब्लाइंड होते हैं, that is called संवृत मीन्स ओपन एंड असंवृत मीन्स ब्लाइंड या क्लोज्ड पैसेज। और देखेंगे लास्ट में धातु अवकाश का मतलब होता है टिश्यू स्पेसेस। तो इस तरह से हम लोगों ने स्रोतस के पर्याय के बारे में बात कर लिया। अब नेक्स्ट हम लोग आगे बात करेंगे स्रोत के, स्रोतस की संख्या, स्रोतों, स्रोतों के प्रकार और स्रोतों मूल के बारे में इससे अगले लेक्चर में बात करेंगे। धन्यवाद।